Hello friends, कैसे हो? मैं हूं आपका मेंटर sanjiv manjotra और आज हम एक marketing का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आए हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि आ, हमारे दिमाग में कई कई तरह के क्वेश्चंस आते हैं कि जब भी कोई नया product आता है उसके पीछे कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं, किस तरीके से वो मार्केट में नया product आता है और लोग उसको एक्सेप्ट करते हैं। वैसे हमने कंज्यूमर अडॉप्शन के बारे में हमने एक पिछले लेक्चर में भी पढ़ा था Consumer adoption process में, पर अगर हम आज बात करें तो आज हम बात करेंगे NEW PRODUCT DEVELOPMENT कि एक कोई भी नया product मार्केट में आया और वो किस तरीके से लोग उसे एक्सेप्ट करते हैं और मार्केट में वो डेवलप कैसे होता है, कैसे बन के तैयार होता है और किन किन स्टेप्स में से गुजर के आता है। और सारा कुछ एकदम से नहीं होता और काफ़ी सारे स्टेप्स होते हैं जिनको फॉलो करके वो एक product हमें मार्केट में मिलता है। कई बार product मोस्टली हम कह सकते हैं ज़्यादातर product सक्सेसफुल होते हैं, पर कई सारे रीजंस भी होते हैं कि कहीं ना कहीं product आपका फ्लॉप भी हो जाता है। हर product सक्सेसफुल नहीं होगा, हर product फेल नहीं होगा। और आज जो हम बात करेंगे एक सिंपल सा सिंपल लैंग्वेज में समझेंगे कि कौन-कौन से स्टेप्स हैं हमारे पास जिससे कि एक नया product डेवलप होता है। मैं नए product की ये बात नहीं कर रहा कि आप कोई product लेके आए और उसको पैक किया, अच्छा लेबल लगा दिया, अच्छी पैकेजिंग की और एक वो नया product बन गया, वो नहीं, वो चीज़ नहीं है। ऐसा product जो क्या हो, कस्टमर के लिए या इंडस्ट्री के लिए नया हो। तो आज हम बात करेंगे उन स्टेप्स की जिसका टॉपिक है, जो जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है NEW PRODUCT DEVELOPMENT PROCESS। चलिए शुरू करते हैं। अब जैसे मैंने बात की थी अभी कि NEW PRODUCT DEVELOPMENT PROCESS में डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स होते हैं और उनको पहले ब्रीफली हम समझते हैं, देखते हैं कि कौन-कौन से स्टेप्स हम फॉलो करते हैं, जितने भी कंपनीज हैं कौन-कौन से स्टेप्स को फॉलो करती हैं, and they will follow these steps. First step is idea generation, second is screening of ideas, third one is business analysis, fourth is product development, fifth test marketing and last one is commercialization. और सबसे पहले जो हमारा पहला स्टेप होगा that is the idea generation. First of all you have to generate some ideas and these ideas, there is I, I don't think so that, uh, there is a need of, uh, some R&D departments to create some ideas. ये ज़रूरी नहीं है कि R&D department का होना ही जिससे कि हम होना ज़रूरी है जिससे कि हमें आइडियाज़ मिले, नहीं, ऐसा नहीं है। आइडियाज़ कहीं से भी जनरेट हो सकते हैं, चाहे वो मार्केटियर हो, चाहे वो कस्टमर हो, चाहे वो कॉम्पिटिटर हो, चाहे वो R&D department हो, चाहे वो सेल्समैन क्यों ना हो, कहीं से भी आइडियाज़ को जनरेट किया जा सकता है। हाँ, हालांकि कुछ स्पेशल प्रोग्राम्स भी, अ, अ, किए जाते हैं कंपनीज के द्वारा, अ, कि जिसमें कि कुछ आइडियाज़ को जनरेट किया जाए, जैसे कुछ टेक्निक्स भी यूज़ की जाती है, जैसे फोकस ग्रुप इंटरव्यू है। जैसे फोकस ग्रुप टेक्निक्स होती है उसमें क्या होता है कि एक मॉडरेटर होता है, मॉडरेटर होगा वो क्या करेगा, एक सिर्फ उसका काम क्या होगा, किसी भी एक टॉपिक को छेड़ के बैठता, वो कहता भी हाँ हम सपोज हम कहते हैं कि हम ये माइक बनाना चाहते हैं, ठीक है, तो अपने आइडियाज़ दीजिए। उसमें आठ दस लोग बैठे होंगे तो वो क्या करेंगे, अपने अपने डिफरेंट डिफरेंट आइडियाज़ देने शुरू करेंगे। तो उसका मॉडरेट का काम ये नहीं होगा कि वो उसमें इंटरफेरेंस करेगा, वो उसका काम कुछ नहीं है, उसका काम जस्ट एक टॉपिक दे देगा और वो क्या करेगा कि अपने अपने आइडियाज़ दो। कोई कहेगा इस तरीके का माइक होना चाहिए, कोई कहेगा वायरलेस होना चाहिए, कुछ मतलब डिफरेंट डिफरेंट आइडियाज़ जो उनके दिमाग में आएंगे उस तरीके से वो आइडियाज़ प्रोड्यूस करने शुरू करेंगे। उसमें कुछ आइडियाज़ फ्रूटफुल फ्रूटफुल होंगे, कुछ नहीं भी होंगे, वो बाद में हम करेंगे उसमें। पर पहले मैंने आपको ये बताया कि एक ज़रिया, एक टेक्निक एक फॉलो कर सकते हैं, जैसे अक्सर हमारी जितनी भी कंपनीज है वो यूज़ करती हैं, जिसमें फोकस ग्रुप टेक्निक्स होती हैं, जिसमें एक मॉडरेटर कुछ टॉपिक्स को टॉपिक्स को डिस्कस करता है अपने लोगों के साथ, उस फील्ड से रिलेटेड लोगों के साथ डिस्कस करता है और आइडियाज़ उनसे निकलवाता है और फ्रीली वो आइडियाज़ देते हैं और वो आइडियाज़ को कहीं ना कहीं इंप्लीमेंट किया जाता है। अभी प्रोडक्ट हमारा तैयार नहीं हुआ, अभी हम क्या कर रहे हैं, just we are getting ideas, अभी हम आइडियाज़ ले रहे हैं। फिर और एक कुछ टेक्निक्स हो सकती हैं, जैसे हम कह सकते हैं एट्रीब्यूट लिस्टिंग। एट्रीब्यूट लिस्टिंग क्या है, जैसे कुछ भी हो सकता है, जैसे कोई भी हम कह सकते हैं बाइक है, अगर हम बाइक की बात करें तो उसके एक बाइक, पर्टिकुलर बाइक जो काफ़ी सक्सेसफुल है, उसके एट्रीब्यूट्स ले लेते हैं, उसके करेक्टरिस्टिक्स, उसके कुछ फीचर्स ले लेते हैं। फिर हम कहते हैं कि इन इन फीचर्स में उनको नोट कर लेते हैं, ये ये फीचर्स जो हमारे पास हैं उनको नोट कर लेते हैं और हम कहते हैं अपने लोगों को, जितने भी हमारे हम पैनल में बैठे हैं उनको कहते हैं भी ठीक है, चलिए आप बताएं कि इनके फीचर्स में और क्या मॉडिफिकेशंस की जा सकती हैं, क्या क्या नई नई चीज़ें डाल सकते हैं जो जो हम कह सकते हैं फ्यूचर, जो हमारे फ्यूचरिस्टिक हो, इतनी जल्दी से हमारा प्रोडक्ट ऑब्सोलीट ना हो, तो वो चीज़ें हम उस तरीके से भी कर सकते हैं, जैसे एट्रीब्यूट लिस्टिंग या फिर ब्रेनस्टॉर्मिंग भी हो सकती है। ब्रेनस्टॉर्मिंग में क्या है, बड़े जो बहुत ही हम कह सकते हैं माहिर लोग जो होते हैं, इंटेलिजेंट लोग किसी कंपनी के, तो वो क्या करते हैं, आइडियाज़ को शेयर करते हैं, आइडियाज़ को डिस्कस करते हैं। बड़े क्रिएटिव लोग होते हैं, वो क्या करते हैं, आइडियाज़ जनरेट करते हैं, क्रिएट करते हैं और उनके उन, उनमें आपस में डिस्कशन होती है, फिर उसमें से भी कुछ फ्रूटफुल आइडियाज़ निकल के बाहर आते हैं। तो ये ज़रूरी भी नहीं है कि ये आइडियाज़ जो होंगे वाकई ही आगे जाके सक्सेसफुल होंगे, काफ़ी सारे कंस्ट्रेंट्स भी आते हैं। पर फिलहाल हमारा काम क्या होता है, प्रोडक्ट डेवलप करना नहीं, अभी हमारा काम क्या है, जस्ट टू जनरेट आइडियाज़, ठीक है। फिर उसके बाद हमारे पास क्या आता है, चलो मैं यहाँ पे थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। जैसे हमारे पास फोकस ग्रुप टेक्निक्स यूज कर सकते हैं, एट्रीब्यूट लिस्टिंग कर सकते हैं, मतलब सोर्सेज हमारे पास, ठीक है। और हमारे पास क्या था, ब्रेनस्टॉर्मिंग।
फिर उसके बाद क्या होगा, स्क्रीनिंग ऑफ आइडियाज। आपने देखा होगा कि जब हम आर्ट अपने घर से लेके चलिए चीज़ें, छोटी-छोटी चीज़ें, अगर हम आ, क्या करते हैं, आटा आटा छानते हैं ना, छानते हैं, उसमें क्या जो लेते हैं उसमें छान देते हैं सीव में, जो सीव में लेते हैं आटा लेते हैं तो वो छानते हैं, तो क्या होता है उसमें से जो हमारा आटा जो होता है नीचे चला जाता है और ऊपर वेस्ट रह जाता है, ठीक है। तो वो इस तरीके से हम भी क्या करते हैं, आइडियाज़ को छानते हैं, स्क्रीन करते हैं, स्क्रीनिंग ऑफ आइडियाज़। तो अब गलती कहाँ पे होती है घर पे, अगर उस सीव में कहीं ना कहीं कोई सुराख हो तो क्या होगा, सुराख होगा तो क्या होगा, उसमें से जो हम कह सकते हैं वेस्ट भी, जो हमारा प्योर आटा हमने लिया है वो उसमें जा सकता है। तो क्या इसमें भी क्या सीव होगी? यस, कहीं ना कहीं यहाँ पे भी होल हो सकता है, इसमें भी सुराख हो सकता है, जिससे कि क्या होगा, ऐसे कुछ आइडियाज़ वो भी चले जाएंगे जो एक्सेप्टेबल आगे जाके हमारे, हमारे लिए फ्रूटफुल नहीं होंगे। वो इंटेंशनली भी हो सकता है, अनइंटेंशनली भी हो सकता है। तो फिलहाल अभी मैं बात कर रहा हूँ स्क्रीनिंग ऑफ आइडियाज़। फिर हमारा अगला स्टेप क्या होता है, हम क्या करते हैं, एलिमिनेट करते हैं जो हमारे यूजलेस आइडियाज़ होते हैं। हमारी कोशिश है कि हमारे जितने भी यूजलेस आइडियाज़ हों तो वो क्या करें, एलिमिनेट कर दें, ठीक है। जैसे मैं कोई कहूँ जी हमने कार बनानी है तो कार के बारे में आइडियाज़ देने शुरू कर दिए लोगों ने, ठीक है। कोई कहता जी आ, ऐसे करिए एक लाख की गाड़ी होनी चाहिए, ठीक है जी, एक लाख की गाड़ी बनानी है। एक लाख की गाड़ी बनानी शुरू की, उसमें लोगों ने बताना शुरू कर दिया इसमें इंफोटेनमेंट सिस्टम होना चाहिए, इसमें ट्यूबलेस टायर्स होने चाहिए, इसमें एयर बैग्स होने चाहिए, इसमें A B S, E B D, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। अब एक लाख की गाड़ी में चलो मान लिया हमने गाड़ी एक तैयार कर ली, ठीक है, गाड़ी तैयार होगी हमारे पास, पर उसमें आप एक लाख की गाड़ी में वन लाख अगर हमारी गाड़ी का हमें प्राइस पड़ रहा है, कॉस्ट पड़ रही है, तो उसमें क्या एबीएस देना या इंफोटेनमेंट सिस्टम या सिक्स एयर बैग्स देना, क्या ये पॉसिबल होगा? नहीं, पॉसिबल नहीं होगा, ठीक है। तो आइडियाज़ देने में क्या जाता है, तो हम आइडियाज़ दे रहे हैं, इसमें से कुछ हमारे लिए एक लाख की, देखो दिमाग में हमने रखा कि एक लाख कॉस्ट वाली गाड़ी हमने बनानी है, तो एक लाख में हमारे लिए जो हमारी कॉस्ट के अंदर आते होंगे वही हम बनाएंगे। तो ये कुछ आइडियाज़ को हमको छोड़ना पड़ेगा, जैसे सिक्स एयर बैग्स हो गए, अलॉय व्हील्स हो गए, है ना, ये कुछ कुछ ऐसी चीज़ों को छोड़ना होगा। हमें एक बेसिक कार बनानी पड़ेगी। जैसे हमारे पास जो हमारे पास आई थी टाटा नैनो, उसमें क्या किया था, एक लाख की गाड़ी बना दी थी, पर उसमें भी बेसिक फीचर्स थे, ठीक है। हम ये नहीं एक्सपेक्ट कर सकते थे कि उसमें भी हमें सिक्स एयर बैग्स दें। क्यों भाई सिक्स एयर बैग्स क्यों देने हैं? क्योंकि उतनी सिक्स एयर बैग्स की कॉस्ट कितनी है, ठीक है। हाँ, अगर हाई एंड गाड़ियों की बात करें छः आठ दस बारह लाख, उसमें हम ये चीज़ें एक्सपेक्ट, एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये चीज़ें हमें मिलेंगी, मिलनी चाहिए। हालांकि अभी स्टैंडर्ड फीचर्स को मैंडेटरी कर दिया गया A B S, E B D या टू दो एयर बैग्स को। चलो, तो ये क्या था हमारा स्क्रीनिंग ऑफ आइडियाज़। हम उस टाइम पे क्या करते हैं, हम अपने आइडियाज़ को स्क्रीन करते हैं, उनको फिल्टर करते हैं। अब यहाँ पे एक गलती होती है, यहाँ पे गलती क्या होती है, एरर्स दो तरीके के आते, आते हैं एरर्स एरर्स आएँगे, इसमें आएगा गो एरर और ड्रॉप एरर। आप सी वे छान रहे हैं, छान रहे हैं, उसमें से अगर सुराग हो गया तो क्या करेंगे, कुछ बैड आइडियाज़ जो हमारे लिए अच्छे आइडियाज़ नहीं वो भी फिल्टर होकर नीचे चले जाएँगे। तो अब इसी तरीके से इस स्टेप पे हमें दो एरर्स मिलेंगे, they are one, one is go error and second is drop error. Go error क्या है? गो एरर क्या है? ऐसा आइडिया, ऐसा आइडिया जो हमें नहीं आगे लेके जाना चाहिए था, जो आइडिया हमें आगे नहीं लेके जाना चाहिए था, जो हमारे कंपनी के लिए आगे इतना सक्सेस, हम कह सकते सक्सेसफुल नहीं रहने वाला, तो उस आइडिया को हम आगे ले जाते हैं, अगले स्टेप में ले जाते हैं। वो चाहे सी फटी हो, चाहे वो अनइंटेंशनली भेजा गया हो आइडिया, ये कुछ भी हो सकता है। तो फिर गो एरर क्या हुआ? ऐसी, ऐसे आइडियाज को आगे लेके जाना जो एरर्स, जो एरर्स हमें नहीं चाहिए, जो हम आइडियाज हमें, सॉरी, आइडियाज हमें नहीं चाहिए थे, उनको हमें क्या करना चाहिए था, छोड़ के जाना चाहिए था, पर हमने क्या किया, उसे उन आइडियाज को भी आगे ले गए, जिससे कि प्रोडक्ट फेल हो सकता है आगे इन फ्यूचर। ठीक है, तो हमने क्या किया, वो, वो अब वहाँ पे गलती किसकी है, वो ह्यूमन, ह्यूमन एरर भी हो सकता है, इंटेंशनली भी कर सकते हैं, जानबूझ के भी कर सकता है कोई बंदा, या अनइंटेंशनली भी ऐसी चीजें हो सकती है, जैसे सीव में सुराख हो जाए तो अनइंटेंशनली भी चला जा सकता है। तो ऐसे एरर्स को क्या कहते हैं, गो एरर्स। ड्रॉप एरर्स क्या हैं? ड्रॉप एरर्स वो एरर्स जो हमें आगे लेके जाने चाहिए थे, जो हमारे ब्रांड के लिए, कंपनी के लिए अच्छे थे, जिससे हमारे प्रोडक्ट के सक्सेसफुल होने के चांसेस ज़्यादा थे, उनको हमने ड्रॉप कर दिया। उनको हमने क्या किया, ड्रॉप कर दिया। हम उन आइडियाज़ को आगे लेके नहीं गए, हमने सोचा कि नहीं यार ये आइडियाज़ इतने बढ़िया नहीं है, कामयाब होने वाले नहीं है, तो उन आइडियाज़ को हम छोड़ गए, यहाँ पे छोड़ गए, और कुछ वेस्ट जो हमें नहीं चाहिए थे वो आगे ले गए। जो सक्सेसफुल आइडियाज़, जो सक्सेसफुल प्रोडक्ट के लिए सक्सेसफुल होने वाले थे, उन आइडियाज़ को अगर हम छोड़ जाएँ तो ऐसे एरर को हम क्या बोलते हैं, that is the drop error. Drop कर दिया हमने, उन आइडियाज़ को ड्रॉप कर दिया जो आने वाले टाइम में हमारे प्रोडक्ट के लिए सक्सेसफुल साबित हो सकते थे, उनको हमने ड्रॉप किया। Those errors are drop errors, उनको क्या बोलते हैं, ड्रॉप एरर्स। ठीक है जी, यहां तक क्लियर। अब हमें जैसे मैंने बात की स्क्रीनिंग ऑफ आइडियाज करने के बाद हमारे पास नेक्स्ट स्टेप आता है बिजनेस एनालिसिस। अब, अ, स्क्रीनिंग ऑफ आइडियाज में हालांकि हमें कुछ ना कुछ एस्टिमेट लगना शुरू हो जाता है प्रोडक्ट के बारे में, किस तरीके का प्रोडक्ट होगा, किस तरह की कितनी कॉस्ट आने वाली है, ये थोड़ा सा आइडियाज मिलने शुरू हो जाते हैं। तो अब हमारे पास next step is that is the business analysis. Business analysis में क्या है, we have to analyse the business. उसमें बिजनेस एनालिसिस में क्या करेंगे, कॉस्ट एनालिसिस।
demand analysis, cost and profit analysis. अब क्या करेंगे, बिजनेस को एनालाइज करेंगे, पूरा पूरा बिजनेस। अब बिजनेस में एनालाइज क्या करेंगे, that is cost, demand, profit. कैसे? जैसे मैंने बात की, अब कॉस्ट के बारे में अगर बात करें कि हमने जो आइडियाज़ लिए, स्क्रीन कर लिया कि हाँ यार ये वाले आइडियाज़ हमें, इन आइडियाज़ को लेके जो हमने फिल्टर किए, इन आइडियाज़ को लेके हम आगे बढ़ेंगे और then we will develop a new product. अब वाकई जो आइडियाज़ हम लेके गए हैं उसके बेसिस पे हम अपने product की आइडियाज़ के बेस पे जो हमने स्क्रीन किए हैं उन आइडियाज़ के बेस पे हम क्या करेंगे, कॉस्ट को एनालाइज करेंगे कि वाकई अगर मैं इन आइडियाज़ को लेके चलता हूं तो मुझे कॉस्ट कितनी पड़ेगी। ठीक है, जो मैं सोच रहा था वो कॉस्ट हमें पड़ रही है या उससे ज़्यादा पड़ रही है। हालांकि यहाँ पे भी मेरे पास स्टेप है, वापस पीछे चले जाऊँ, अभी product तैयार नहीं हुआ, मैं वापस जा सकता हूँ क्योंकि मैंने कॉस्ट को एनालाइज किया, मैंने कॉस्ट को एनालाइज किया, मैंने सोचा था पाँच लाख की गाड़ी बननी चाहिए पर बन छः लाख की सात लाख की बन रही है, तो मैं अभी भी सोच सकता हूँ कि कहाँ पे मैं कॉस्ट कटिंग कर सकता हूँ, किन आइडियाज़ को मैं रिमूव कर सकता हूँ जिससे कि मैं अपने उस कॉस्ट पे आ जाऊँ। ठीक है, तो फिर हमने क्या किया, फिर हम क्या करते हैं, that is the cost analysis. हम अपनी कॉस्ट को एनालाइज करते हैं। ठीक है, तो इसमें मे बी कॉस्ट कौन सी हो सकती है, marketing कॉस्ट भी हो सकती है, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी हो सकती है, ये सभी कॉस्ट को हम क्या कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं। फिर second that is the demand analysis. जो मैं product आइडियाज़ के जो जो जितने भी आइडियाज़ मैंने लिए उन बेस पे मैंने देखा कि वाकई इन आइडियाज़ के बेस पे अगर मेरा product तैयार होगा तो क्या उस product की डिमांड रहेगी मार्केट में, किस टाइम पे जाके वो ऑब्सोलीट होगा, क्या जब तक मैं product बना रहा हूं क्या मेरे और कॉम्पिटिटर्स भी आ रहे हैं, तब तक मेरे product की डिमांड रहेगी। उन डिमांड को एनालाइज करूंगा, डिमांड एनालिसिस कि मेरे product की आने वाले टाइम में डिमांड रहने वाली है या नहीं रहने, रहने वाली। ठीक है, जैसे अभी जैसे अभी, अ, किया ने लॉन्च की थी, अभी किया जो इंडिया में किया मोटर्स इंडिया में आई तो उसने क्या किया, सेल्टोस को लॉन्च कर दिया। ठीक है, सेल्टोस को लॉन्च किया, उसके बाद क्या लॉन्च किया, अ, अपनी सोनेट को लॉन्च किया। तो फिर क्या कहा उसमें, उसने क्या की कि क्या चीज़, क्यों कस्टमर्स को क्यों अट्रैक्ट किया वहाँ पे, कस्टमर्स को क्यों अट्रैक्ट किया कि क्या उसमें क्या चीज़ चीज़ें दी जो उसके कॉम्पिटिटर्स उस टाइम पे नहीं दे रहे थे, चाहे क्रेटा थी, हुंडई की क्रेटा थी, चाहे और काफ़ी सारे कॉम्पिटिटर्स थी, जैसे डस्टर थी जो काफ़ी ज़्यादा ऑब्सोल्यूट हो चुकी थी, आउटडेटेड लग रही थी। तो उसने रिसर्च की और देखा कि नहीं, लोग, लोगों की डिमांड क्या है, अगर मैं इंडिया में किया मोटर्स इंडिया में आएगी, वो रिसर्च करके आई, काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करने के बाद किया मोटर्स इंडिया में आई। हालांकि पहले, अ, बाहर की कंट्रीज़ में पहले से भी सेल्टोस लॉन्च थी, सोनेट थी, वो सारी चीज़ें प्रोडक्ट्स उनके पहले से भी थे, पर इंडियन मार्केट को स्टडी किया, इंडियन लोग क्या चाहते हैं, इंडियन लोग क्या चाहते थे, डिमांड क्या थी उस टाइम पे, लोगों ने क्या एक नया फीचर क्या दिया, that is a sunroof.
क्या कहा कि आने वाले टाइम में क्या होगा कि लोग क्या करेंगे, अगर हम सनरूफ देंगे तो लोग सनरूफ के दीवाने हो जाएंगे, लोग सनरूफ वाली कार को बाय करने की कोशिश करेंगे। तो उसके कारण हमने क्या किया, डिमांड, उससे क्या हुआ कि डिमांड लोगों, उस गाड़ी के गाड़ी की जो थी किया की गाड़ियों की डिमांड बढ़नी शुरू होगी। एक अलग डिफरेंट फीचर product मार्केट में लॉन्च किया विद सनरूफ। हालांकि बाकी भी पहले भी कुछ ब्रांड्स ने सनरूफ दी, दी थी पर उतनी सक्सेसफुल नहीं हुई थी, पर इन्होंने और भी फीचर्स दिए, इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया और काफ़ी सारी चीज़ें देनी शुरू कर दी। तो सोचा कि आने वाले टाइम में ये फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन दिए, फ्यूचरिस्टिक चीज़ें दी, जिससे कि उन्हें पता था कि मेरे product की डिमांड मार्केट में काफ़ी देर तक रहेगी। फिर प्रॉफिटेबिलिटी एनालिसिस, मैं अगर मार्केट में, इंडियन मार्केट में आऊँ या कहीं पे भी जाऊँ तो क्या मेरे product जो मेरी जितनी मुझे कॉस्ट पड़ी है, क्या उस कॉस्ट पे मुझे प्रॉफिट मिलने वाला है या नहीं है। We have to analyse the profit, rate of return जो हमारे पास आएगा, प्रॉफिट हमारे पास जो आएगा, क्या मुझे वो प्रॉफिट मिलेगा या नहीं मिलेगा। इन सारी चीज़ों को हम क्या करेंगे, we have to analyse under this business analysis. ठीक है, फिर उसके बाद, उसके बाद क्या आएगा, that is the product development. फिर क्या होता है इसमें कि ideas on paper turned into the product on hand. अब जितने भी हमारे आइडियाज हैं, आइडियाज हैं जो बने थे पेपर पे, अब वो product एक तैयार करके देखेंगे कि वाकई यार जितने आइडियाज नहीं एक product तैयार करके तो देखें, फिजिकली product को हम बना के देखेंगे। जब तक फिजिकली वो product बनेगा नहीं तब तक हम कुछ नहीं कह सकते product के बारे में। ठीक है, घर पे खाना भी हो तो वो हम कहते हैं इसमें जी इसमें ये डाला जाएगा, इसमें ये डाला जाएगा, इसमें ये डालेंगे तो बहुत टेस्टी खाना बनेगा। वो इमेजिनेशन रहती है, तब तक इमेजिनेशन, इमेजिनेशन रहती है, पर कब हमें पता चलेगा, एग्जैक्टली कब पता चलेगा, जब हमें वो चीज़ बन के, फिजिकली चीज़ बन के हमारे सामने आएगी, फिर हम कहेंगे कि वाकई ये खाना अच्छा है या नहीं है। हम कहने को तो ये कहते हैं कि इसमें ये डालेंगे, ये मसाला डालेंगे, ये ये चीज़ें डालेंगे, पर मज़ा कब आएगा, जब एक्चुअल में वो चीज़ बन के तैयार होके आपके पास आएगी। तो वही चीज़ यहाँ से हम क्या करते हैं, product को डेवलप करते हैं। जो हमने आइडियाज़ बनाए थे, पेपर पे लिखा था ये होगा, ये होगा, ये होगा, उसके बाद हमारा एक क्या तैयार होगा, एक product फिजिकली डेमोन्स्ट्रेबल product तैयार होगा बेस्ड ऑन कलेक्टेड आइडियाज़। ठीक है जी, तो इन आइडियाज़ के बेस्ड पे हमें एक कंक्रीट फॉर्म मिल गई, एक कंक्रीट फॉर्म मिल गई कि हम ये product दिखा सकते हैं, देख सकते हैं कि यार जो हमने सोचा था वाकई वो product हमें मिला। It speaks about the investment, ठीक है, it speaks about the concrete form of the product. Product की कंक्रीट फॉर्म हमें नजर आ गई। अब देखें जो एक्चुअल में आइडियाज के बेस पे product बना, क्या वो इन चीज़ों को भी फुलफिल कर रहा है? अगर चीज़ बनेगी, तैयार होगी, फिजिकली तैयार होगी, हमारे सामने आएगी, तभी हम मान सकते हैं कि वाकई हमें इतनी कॉस्ट पड़ी, इस कॉस्ट, इतनी कॉस्ट पड़ी, इस पर इतना प्रॉफिट होने वाला है, ये सारी चीज़ें आएंगी। कहने में और करने में, बनाने में बहुत फ़र्क होता है। कहने को तो मैं, हम कह सकते हैं ये भी हो जाएगा, ये भी होगा, पर एक्चुअल में जब होगा फिर पता चलेगा। तो एक्चुअल में जब product डेवलप हुआ तो हमें पूरे का पूरा पता लगना शुरू हो गया कि हाँ एक्चुअल में भाई ये product बन के हमारे पास आने वाला है। वो देखने में कैसा है, ठीक है, वाकई वो इनोवेटिव डिज़ाइन था, इनोवेशंस थी, क्या आउटडेटेड तो नहीं लग रहा? कहने को तो हमने कहा था ये ये चीज़ें डाल दो, पर क्या इनोवेशंस जो हमने की हैं वाकई वो रिफ्लेक्ट हो रही हैं, अपने कॉम्पिटिटर से अलग लग रही हैं? ये सारी चीज़ों को हम क्या करते हैं, कब देखेंगे, जब हमारा product डेवलप हो जाएगा, एक फिजिकल फॉर्म में हमारे पास product बन के तैयार हो जाएगा। फिर हमारे पास क्या आती है, that is the test marketing. Next step is, अभी देखो अभी यहाँ पे भी हमारे पास टाइम था कि हम वापस चले जाए, क्योंकि अभी काफ़ी सारे product मार्केट में नहीं बने, तैयार नहीं हुए, कमर्शियलाइज्ड नहीं हुए। एक product बना, इस पर भी हम मॉडिफिकेशंस करके चेंज कर सकते हैं। अभी हमारे पास बचने का टाइम है, वापस जाने का टाइम है, ठीक है। अभी यहाँ पे अगर हम संभल जाएं तब भी हम अपने product में मॉडिफिकेशन करके दोबारा product लॉन्च कर सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हमारे पास क्या आएगा, फिर क्या चीज़ें देखते हैं, टेस्ट marketing होती है। टेस्ट marketing में क्या आता है हमारे पास, concept testing, concept testing, product testing, ठीक है। इसमें अंडर टेस्ट marketing के बीच में हमारे पास क्या क्या चीज़ें आती है, कंसेप्ट टेस्टिंग। कंसेप्ट टेस्टिंग क्या है, अभी product मार्केट में नहीं आया। देखो आपने देखा होगा जब भी हम गाड़ियों की बात करते हैं तो ऑटो एक्सपो शो होते हैं, ठीक है, ऑटो एक्सपो होते हैं जिसमें कंसेप्ट product आते हैं। ये जो गाड़ियाँ आप देखते हो अभी, जो अभी स्कॉडा की निकाली है, कुशाक निकली है, वो कुशाक को एक महीने, एक साल पहले हमने ऑटो एक्सपो में देखा था, तो वो क्या था, हूबहू वैसी, वैसा product मार्केट में आया था, कहीं ना कहीं रिलेट कर रहा था। अब कंसेप्ट टेस्टिंग में क्या है कि हम ये कंसेप्ट, ये कंसेप्ट लेके आएंगे मार्केट में, हम एक्सयूवी का, एसयूवी का कंसेप्ट मार्केट में लेके आएंगे, तो उससे क्या पता चलता है, अभी मार्केट, मार्केट में product नहीं बना, सिर्फ कंसेप्ट को लॉन्च किया है, ठीक है, अभी वायरल किया, Viral marketing पड़ी थी, अगर नहीं पता तो आप आई बटन पे लिंक दूंगा, वहां पे आप Viral marketing, Buzz marketing के बारे में पढ़ सकते हो। अभी हमने वायरल किया कि ये product निकलेगा, ऐसी एसयूवी आएगी, किया मोटर्स आने वाली है, ठीक है, ये वाली मोटर्स आने वाली है, ठीक है, एमजी आने वाली है। तो अब क्या होगा, अब जैसे मैंने कहा कि कंसेप्ट टेस्टिंग में भी अगर हम बात करें तो कंसेप्ट टेस्टिंग की जैसे इस, इसकी एक हमें एक डिसएडवांटेज भी नज़र आती है कि अगर ये कंसेप्ट सभी जगह पे हम, अ, फैला देंगे, जैसे ऑटो एक्सपो की मैंने जैसे बात की, मैंने कहा जी ऑटो एक्सपो में नई नई गाड़ियाँ लॉन्च होती है और एक कंसेप्ट लेके आते हैं, तो उसमें एक, अ, कहीं ना कहीं ये, अ, कंपनीज के लिए रहता है कि वहाँ पे हमारे कॉन्सेप्ट के बारे में, हमारे फीचर्स के बारे में, हमारे प्लान्स के बारे में कहीं ना कहीं हमारे कॉम्पिटिटर्स को पता लगना शुरू हो जाता है, तो वो शायद हम हमारे से बेहतर product मार्केट में लेके आ सकते हैं। तो जैसे टाटा नैनो के बारे में बात की तो कंसेप्ट टेस्टिंग में क्या हुआ था, जब टाटा नई नई लॉन्च हुई थी तो रतन टाटा ने कहा था कि हम एक लाख की गाड़ी लॉन्च करेंगे, लॉन्च करेंगे उसके हालांकि डेढ़ दो साल बाद वो गाड़ी आई, पर हमारे उस टाइम पे क्या था, सिर्फ just to spread the message among the customers, among the people. तो उस टाइम पे क्या किया, ये बस मैसेज दिया कि हम टाटा क्या करने जा रही है, एक या दो एक लाख की गाड़ी मार्केट में लॉन्च करने जा रही है। तो फिर क्या हुआ, वो मार्केट में जैसे मैसेज आया तो लोगों के रिस्पॉन्सेज आने शुरू हो गए सिर्फ उस कॉन्सेप्ट के बेसिस पे। लोगों ने क्या रिस्पॉन्ड किया, लोगों ने रिस्पॉन्ड किया yes we are going to buy that product because it is it is very cheaper, हम कह सकते हैं बहुत ही इसकी कम कॉस्ट थी, तो वो हम बाय कर सकते हैं। तो वो लोगों के लोगों में एक खुशी थी, एक हम कह सकते हैं लोग कहते थे कि एक लाख की गाड़ी मिलेगी, एक लाख में तो बाइक आती है, बाइक भी आनी शुरू हो गई थी, तो एक लाख की गाड़ी मिलेगी तो इससे अच्छी चीज़ क्या है। तो वो कंसेप्ट, हमारा कंसेप्ट का मतलब क्या आता है कि हम लोगों के रिव्यूज़ जानने शुरू कर देते हैं, लोगों के रिस्पॉन्सेज जानने शुरू कर देते हैं कि लोग कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं। हालांकि ये कंसेप्ट टेस्टिंग अभी बहुत ज़्यादा शुरू हो चुकी है। जब भी कोई नया product होता है तो सबसे लॉन्च वो छः महीने बाद होता है, पर पहले उसके बारे में एक Viral marketing शुरू हो जाती है, Buzz marketing शुरू हो जाती है कि वो मार्केट में product आएगा आएगा उससे लोग, हालांकि ये चीज़ प्राइस पे भी डिपेंड करती है, प्राइस के बारे में भी लोगों के बारे में लोगों से हम इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करनी शुरू कर देते हैं कि लोग सिर्फ product दिखा देते हैं कि ये product आएगी, ये गाड़ी आएगी, ऑटो एक्सपो में ये गाड़ी आने वाली है, इलेक्ट्रिक गाड़ी आने वाली है। तो उससे क्या होगा, लोग उसके बारे में रिस्पॉन्ड करेंगे कि वो बाय करने वाले हैं या नहीं है, लोग खुश हैं या नहीं है, लोग कंसेप्ट के बारे में क्या कह रहे हैं, लोग प्राइस के बारे में क्या कह रहे हैं कि इतना प्राइस होगा हम product को बाय करेंगे, इतना प्राइस होगा तो हम product को बाय नहीं करेंगे। काफ़ी सारी एक्सपेक्टेशंस जो होती हैं कस्टमर्स की वो मार्केटियर को पता चल जाती है। ये फ़ायदेमंद भी है, उस कंसेप्ट पे बेसिस पे हम अपने प्लान्स आगे सेट कर सकते हैं और चेंज कर सकते हैं, अगर मॉडिफिकेशन करनी है वो कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पे टाइम हमारे पास फिर वापस जा सकते हैं, कुछ चेंजेस करके दोबारा हम यहाँ पे आ सकते हैं, ठीक है। तो फिर चलो कंसेप्ट टेस्टिंग भी ठीक हो गई, फिर उसके बाद क्या आती है हमारे product टेस्टिंग भी होती है। Product product टेस्टिंग मतलब कुछ सिलेक्टेड एरियाज में उन प्रोडक्ट्स को लॉन्च कर देते हैं, सिलेक्टेड कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में उन लोगों को कुछ जो हम कह सकते हैं सिलेक्टेड एरियाज होंगे, सिलेक्टेड मार्केट में हम product को लॉन्च करते हैं, सिर्फ टेस्ट करने के लिए product को वाकई जो product जैसा हमने सोचा है वैसे वो एक्चुअली परफॉर्म कर रहा है। हालांकि नैनो के बारे में अगर बात करूँ तो टाटा नैनो जैसे उसकी टेस्ट मार्केटिंग हुई थी, product टेस्टिंग हुई थी, तो उसमें कुछ शुरू में जब उन्होंने टेस्ट किया तो उसमें कुछ थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ रही थी, चाहे वो आवाज़ की थी चाहे साउंड, ऐसे कुछ थी प्रॉब्लम्स थी। फिर उन्होंने क्या किया, उस टाइम पे product को कमर्शियली लॉन्च नहीं किया, उसमें कुछ चेंजेस की, फिर दोबारा product को लॉन्च किया। वैसे यही होता है टेस्ट मार्केटिंग, एकदम से हम अपने product को जैसे डेवलप किया, हम product को मार्केट में लॉन्च नहीं कर सकते, नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि वहाँ पे मे बी कोई प्रॉब्लम आ सकती है product में, कुछ आ, हम कह सकते हैं खामियाँ हो सकती हैं जो एक्चुअली जब वो product कार अगर रोड पे चलेगी, बन के तैयार होगी, रोड पे चलेगी, तब हमें एक्चुअली पता चलेगा कि वो कैसे परफॉर्म कर रही है। कोई product बनेगा, ठीक है, अगर वो लोग यूज़ करेंगे, उसे यूज़ करेंगे, तभी हमें पता चलेगा कि वो product वाकई सही है या नहीं है, ठीक है। क्योंकि काफ़ी सारी इन्वेस्टमेंट रहती है, ये आर एन डी से लेके सारी चीज़ें जितनी भी हमने की हैं, काफ़ी सारी इन्वेस्टमेंट रहती है एक product को बनने के लिए। अगर यहाँ पे हम गलती करेंगे, जल्दबाजी करेंगे, तो वहाँ पे हमारे product के फेलियर के चांसेस भी बढ़ जाएंगे और हमें लॉस के चांसेस भी हमारे बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पे एक बहुत ही दिमाग के साथ हम सोच समझ के ये डिसीजन लेते हैं कि ये product को उन सिलेक्टेड एरियाज़ में लॉन्च किया जाए, उसे अच्छी तरह से टेस्ट किया जाए, जिससे हमें रिस्पॉन्स रिस्पॉन्स मिले, किस तरीके का product एक्चुअल में परफॉर्म कर रहा है। अगर वहाँ पे ग्रीन सिग्नल मिल गया तो फिर हम क्या कर सकते हैं, अगले स्टेप में जा सकते हैं। तो हालांकि अगर नहीं है तो फिर हम दोबारा वापस वापस जा सकते हैं। अभी भी हमारे पास टाइम होता क्योंकि अभी हमने इतने सारे product मैन्युफैक्चर नहीं किए। फिर लास्ट में हालांकि यहाँ पे और भी चीज़ें देख सकते हैं हम टेस्ट marketing में, हम जैसे उसकी एडवर्टीजिंग के बारे में प्लान कर सकते हैं, एडवर्टीजमेंट के बारे में प्लान कर सकते हैं, ठीक है, उसकी डीलरशिप के बारे में प्लान कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें प्लान कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैंने अभी बात की, जैसे एम जी हेक्टर्स आई, किया किया मोटर्स आई, वो उन्होंने क्या किया था, पहले प्लान किए थे ये चीज़ें करके, सारे स्टेप्स करके उन्होंने प्लान किया कि एकदम से किया ने क्या किया, एकदम से एक साल में ही सेल्टोस कितनी सारी बेच दी सेल्टोस, और लोगों का लोगों की लोगों का जो विश्वास था, एक नया ब्रांड आया इंडिया में आया, लोगों का विश्वास एकदम से हासिल कर लिया। वो कैसे किया, अपने कितने सारे आउटलेट्स भी खोल दिए, स्मॉल सिटीज़ में भी उन्होंने आउटलेट्स खोले। अगर वो आ, हम कहते हैं कि मेट्रो सिटीज़ में अपने आउटलेट्स खोलते तो बाकी बाकी जगह पे जो लोग थे वो बाय नहीं करते, ठीक है ना। वो सोचते एक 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 बंदा आ, हम कह सकते हैं पंजाब में और एक मुंबई में शोरूम है, तो वो क्यों खरीदेगा वहाँ पे, ठीक है। उन्होंने क्या किया, पहले स्टडी किया अच्छे से और मार्केट को मार्केट को एनालाइज किया पूरा, marketing रिसर्च की, मार्केट रिसर्च की, फिर उन्होंने एक अपनी पूरी हम कह सकते हैं डीलरशिप चेन पूरी खोल दी, एक्सपैंड कर दी और करते जा रहे हैं। एमजी ने भी ऐसे किया, स्टडी किया और अपने डीलरशिप पूरी खोल दी, पूरे अक्रॉस द कंट्री खोल दी, जिससे क्या हुआ कि लोगों लोगों के लिए, लोगों का विश्वास जीतना उनके लिए आसान हो गया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने यूज़ की, एडवर्टीजमेंट काफ़ी की, और एडवर्टीजमेंट में भी क्या किया उन्होंने, बड़े बड़े ब्रांड एम्बेसडर ले लिए, जैसे आ, हमारे वो क्या टाइगर श्रॉफ वगैरह, ये सारे बंदे उन्होंने सेलिब्रिटीज़ लेने शुरू किए। फिर उसके बाद क्या हुआ हमारे पास, फाइनली हमारे पास क्या होता है कि हम product को जब हमारी यहाँ पे ग्रीन सिग्नल मिल गया तो हम क्या करेंगे, product को कमर्शलाइज कर देंगे, कमर्शियली product को लॉन्च कर देंगे। लास्ट स्टेप में क्या होता है, now we are going to launch our product in the market. अब हम across the world, across the country अपने product को लॉन्च करने वाले हैं। क्यों लॉन्च करने वाले हैं? हमने ये स्टेप्स फॉलो किए हैं और यहाँ पे हमें सही रिस्पॉन्स मिला, ग्रीन सिग्नल मिला। अब ये हमारे लिए ग्रीन सिग्नल ये है कि हम अपने अगले स्टेप में चले जाएं, मतलब कमर्शियलाइज कर दें, अपने product को मार्केट में लॉन्च कर दें। ठीक है, तो ये था हमारा आज का topic new product development process. हालांकि ये चीज़ ध्यान में रखने वाली बात है कि ये ज़रूरी नहीं है कि ये हार्ड एंड फास्ट रूल है कि ये स्टेप्स हम फॉलो करेंगे, प्रॉपरली फॉलो करेंगे, एक एक चीज़ फॉलो करेंगे तो हमारा product सक्सेसफुल होगा। मैंने पहले भी कहा ज़रूरी नहीं है। अगर ये स्टेप फॉलो करके ही, अगर ये हालांकि सभी लोग करते हैं, सभी मार्केटर्स करेंगे, सभी ब्रांड्स करते हैं, पर product फेल भी हो जाते हैं। फेल कहाँ पे होते हैं? यहाँ पे कहीं ना कहीं हम गड़बड़ कर जाते हैं, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं हमारे एरर्स होते हैं जिससे कि हमारा product फेल हो जाता है। जैसे कि अच्छे से marketing रिसर्च नहीं की, मार्केट रिसर्च अच्छे से नहीं की। अगर हम मार्केट रिसर्च नहीं करेंगे तो product के फेलियर के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। मैंने सिर्फ एक ही, एक ही फैक्टर लिया है, मार्केट रिसर्च नहीं किया तो हमारा product फेल हो सकता है। बड़े-बड़े ब्रांड्स भी फेल हो जाते हैं, जैसे शेवरले, इंडिया में शेवरले आई, अच्छा, अच्छा, अ, उन्होंने कैप्चर किया था मार्केट, उनके अच्छी अच्छी गाड़ियाँ आई, शेवरले बीट आई थी उनकी, शेवरले की क्रूज़ आई थी, ठीक है, काफ़ी सारे उनके product आए, पर मार्केट को छोड़ के चली गई, इंडियन मार्केट को छोड़ के चली गई। ठीक है, फिर डेवू मोटर्स आई थी, तब भी वो चली गई। ठीक है, अभी फोर्ड के बारे में बात कर चल रही है कि फोर्ड भी शायद इंडिया को छोड़ के जा सकती है। चलो अभी ये देखेंगे आगे के क्या होता है, पर होता क्यों है, क्यों होता है ये चीज़ें? क्योंकि हम कहीं ना कहीं गलती कर रहे हैं, इन new product development process को प्रॉपर तरीके से फॉलो नहीं कर रहे हैं। अगर कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं मिस्टेक्स भी कर रहे हैं। हालांकि बड़े-बड़े ब्रांड्स हैं वो रिसर्च करके ही आते हैं, पर कहीं ना कहीं गलती भी हो जाती है। तो ये था हमारा एक topic new product development process. Hope कि आपको ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो गया होगा, मज़ा आया होगा। तो, अ, aapka gurukul channel को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। फिर मिलेंगे नई वीडियो में, marketing की नई वीडियो में। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। Thank you, good bye, take care.